सब्सक्राइब कीजे हमारे चैनल और दबाईए बेल का आइकन ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके सब्सक्राइब कीजेशन अपडेट्स मेरा एक छोटा सा सवाल है और बहुत दिनों से खुमरता है अंदर कि आप सब लोग हर साल अपना एन्वल पंशन जो है मत्का मदीना मनाने जाते हैं तो वहां हिंदू को एसाई को और धर्मों के लोगों को क्यों नहीं जाने की हमस्ते तो ख在बने वहां जाना हमारे लिए प्रहोजिटिक नहीं होना जाइए दॉक्टर वर्माब साहीबा ने बहुत अ्च्छे सवाल पूछा और ये मेरी किताब में दस्वा सवाल है जो गलत सहिमी नमबर दस है मेरी किताब आप पढ़ेघेंगे गलत सहीमी नमबर द इसका जवाब है कि हर देश के अपने अपने रूज और रेगुलेशन होते हैं मिसाल के तौर पर मैं हिंदुस्तानी हूं लेकिन मुझे कुछ हिंदुस्तान के इलाके में जाने की इजादत नहीं है जिसे कहते हैं कैंटोन्मेंट एरिया सिर्फ मिलिटरी की लोग तो देश क की हिपाज़त में लगे हुए हैं वो लोग वोन और जा सकते मैने जगर सकतेँ मैं में इस देश का नागरिक हूं मुझे क्यूं नहीं जाने देते मैं यह गौउर्मिंट का रूल है यह comment कैंटोन्मेंट एरिया है मतलब Кशली वो लोग उ शक्स जो estámy यह जो देश की हिपा वो इनसान जो इसनाम के लिए जान देने को तयार है वो लोग को अलाओड है बाकी लोग को नहीं हम मानते हैं कि सब इनसान हमारे भाई है भाई चारा के अंदर वो इनसानी भाई है उसका हम एतराज नहीं करते हैं लेकिन फिर वो भाई लोग अलाओड है जो इसनाम के लिए जान देने को तयार है और एक इसका जवाब है कि जब भी आप कोई मुल्क में जाते है उसके लिए आपको वीजा लेने पड़ता है वीजा और सबसे डिफिकल्ट अमेरिका का वीजा खुसूसन 11 सप्टेमबर के बाद 50 सवालात पुछते जब मैं सिंगापूर में पहली बार गया था महां इमिग्रेशन फॉर्म पे लिखा था कि डेट टू ड्रॉग ट्राफिकल्स जो भी ड्रॉग से पकड़ा गया उसे सजाय मौत अगर मुझे सिंगापूर में जाना है तो मुझे ये तस्लीम करना पड़ेगा कि अगर मेरे पास ड्रॉग वे तो मुझे सजाय मौत हुई मैं ने किता सजाय मौत इतना खतरनाग सजा नहें मानते तो सिंगापूर में आना ममनू तो आप अगर सिंगापूर का वीज़ा लेते आपके तस्विम करने पड़ेगा के ड्रग वाले को सजा इमोत इसी तरीके से मका और मदिना जाने का वीजा है आप सिर्फ अपने जबाउना के कहो ला इलह इल्माल्लव, महम्मद रसूलल्ला । अगर कोई भी इनसान अपनी जबाउना पहता है कि ना कोई माबूद ए अल्ला के सिवा और महम्मद ऐसके पेगंबर है कोई भी आपको रोख नहीं सकता मकरम अदिना जाने के लिए